वहाँ पे सोसाइटी क्यों कोलैप्स हो रही है एंड हमारे उलमा इनको कॉल आउट क्यों नहीं करते, स्पेसिफिकली पीडोफाइल्स को?
कौन से इस्लामी किताब में लिखा हुआ है, कुरान मजीद में लिखा है, कौन सा चैप्टर है, कौन सा वर्स है का पीडोफाइल करना चाहिए? आपको माफी मांगना चाहिए कि आपका सवाल गलत है।
मंच पर जहरीला zakir naik, जालीदार टोपी वालों का मजमा, जगह पाकिस्तान और वहीं खड़ी है बुर्काधारी हिजाब पहनी हुई ये लड़की। सरेआम इस बहादुर लड़की ने कट्टरपंथी जाकिर से ऐसा सवाल पूछा कि वहां खड़े लोग देखते रह गए। उधर zakir naik भी एक टक मुंह ताकता रह गया। इस्लाम के नाम पर जहर उगलने वाला जाहिल zakir naik अपने आप को इस्लामिक उपदेशक कहता है, लेकिन इस मासूम सी लड़की के मासूम से सवालों का जवाब तक नहीं दे पाया।
रीजन क्या बता सकते हैं कि वहाँ पे सोसाइटी क्यों कोलैप्स हो रही है एंड हमारे उलमा इनको कॉल आउट क्यों नहीं करते, स्पेसिफिकली पीडोफाइल्स को?
कौन से इस्लामी किताब में लिखा हुआ है, कुरान मजीद में लिखा है, कौन सा चैप्टर है, कौन सा वर्स है का पीडोफाइल करना चाहिए, कौन से हदीस में लिखा है?
अपने एजेंडे के खिलाफ सवाल सुनकर इस भगौड़े को इतनी मिर्ची लगी कि बुर्काधारी हिजाब पहनी लड़की को जबरदस्ती माफी मंगवाने की कोशिश की गई। इस लड़की ने अपने सवाल से भारत के भगौड़े इस्लामिक उपदेशक zakir naik के मुंह पर करारा तमाचा जड़ दिया, जो उससे बर्दाश्त भी नहीं हो पाया।
आपको माफी मांगना चाहिए कि आपका सवाल गलत है।
सर मेरा यही सवाल है कि वहाँ पे यही रिलीजियस लोग पीडोफाइल्स हैं।
बहन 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 जी, आपको पहला कबूल करने पड़ेगा मेरा सवाल। अगर आप कबूल नहीं करेंगे तो मेरा जवाब खत्म।
विवादास्पद इस्लामिक उपदेशक zakir naik से इस्लाम पर सवाल क्या किया गया कि वो बिफर गया।
ओके सर, मेरे सवाल की नौयत गलत है।
नौयत गलत नहीं, सवाल गलत है, आप गलत है। आप ये इल्जाम लगा रहे आपके माशरे पे, पहला कहते इस्लामिक है, फिर कहते पीडोफिलिया, दोनों गलत है।
मजहबी तकरीरों के लिए पाकिस्तान पहुंचे भारत के भगोड़े zakir naik को एक पश्तून लड़की ने अपने सवालों से सरेआम ऐसा नंगा किया कि वो किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं बचा है। भगोड़े और नफरत फैलाने वाले प्रचारक zakir naik यहां भड़क उठा, लेकिन उस लड़की ने उसकी सबके सामने धज्जियां उड़ा दी। इसका वीडियो फिलहाल इंटरनेट पर जमकर वायरल हो रहा है। जिस भगोड़े और कट्टरपंथी zakir naik का पाकिस्तान की शहबाज सरकार ने रेड कारपेट बिछाकर स्वागत किया था, अब वहां की जनता ही उसकी फजीहत कर रही है, उसके फर्जी ज्ञान की पोल खोल रही है। यहाँ पाकिस्तान के एक कार्यक्रम के दौरान zakir naik से लड़की ने इस्लामी समाजों में बाल यौन शोषण सहित व्यापक सामाजिक मुद्दों के बारे में चिंता जताई थी। पश्तून से आई लड़की ने अपने इलाके में फैली बुराइयों को लेकर zakir naik को कटघरे में खड़ा किया। बुर्काधारी हिजाब पहनी हुई लड़की ने पूछा कि वो जहां रहती है वहां मजहब से वास्ता रखने वाले कई लोग रहते हैं, उनका सामाजिक दायरा भी बहुत बड़ा है, उनकी बात भी बहुत लोग मानते हैं, उसके इलाके में तबलीगी जमात वालों का भी प्रभाव है, फिर भी उसके मोहल्ले में तमाम तरह की बुराइयां क्यों हैं? लेकिन इसके बाद सवाल से हक्का बक्का zakir naik उस लड़की को झूठा साबित करने में जुट गया।
According to your wisdom क्या रीज़न हो सकती है कि सर वहाँ पे drug addiction, adultery, pedophiles and different जैसे सूद और इस तरह के बुराइयां जड़ पा चुकी हैं? रीज़न क्या बता सकते हैं कि वहाँ पे सोसाइटी क्यों कोलैप्स हो रही है एंड हमारे उलमा इनको कॉल आउट क्यों नहीं करते स्पेसिफिकली पीडोफाइल्स को?
आपको माफी मांगना चाहिए कि आपका सवाल गलत है। कौन से इस्लामिक किताब में लिखा हुआ है, कुरान मजीद में लिखा है, कौन सा चैप्टर है, कौन सा वर्स है का पीडोफाइल करना चाहिए?
फिर क्या, यहाँ लड़की ने जैसे ही सवाल किया ज़ाकिर नाईक बौखला गया। इस्लाम का जानकार कहा जाने वाले इस ढोंगी की बोलती बंद हो गई। ज़ाकिर नाईक ने अपने इलाके में बाल शोषण के बारे में उसकी चिंताओं को खारिज करते हुए जवाब दिया और बाद में लड़की को ही माफी मांगने को कह दिया।
और आपने कहा कि ज़िना भी कॉमन है।
ज़िना सर अभी होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है एंड स्पेसिफिकली पीडोफाइल्स जो कि बच्चों को मैनिपुलेट कर लेते हैं और वो फिर उन बच्चों को, वो जब बड़े होते हैं तो अगेन ये साइकिल चलता जा रहा है।
जी हाँ
सर ये बहुत बड़ा गुनाह है जो वहाँ होता है।
बहन जी, आपके कोई सवाल में तकरार है। आप कहते मेरा माशरा इस्लामिक है, फिर बोलते पीडोफाइल है। इसीलिए कभी भी किसी पे इल्ज़ाम लगाने के पहले 10 बार सोचो। अगर ये आप अल्लाह के दरबार में सवाल करेंगे आप तो फंस जाएंगे मेरे बहन। आपको माफ़ी मांगना चाहिए कि आपका सवाल गलत है।
सर मेरा यही सवाल है कि वहाँ पे यही रिलीजियस लोग पीडोफाइल्स हैं।
बहन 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 जी, आपको पहला कबूल करने पड़ेगा मेरा सवाल। अगर आप कबूल नहीं करेंगे तो मेरा जवाब खत्म।
तो देखा आपने कि कैसे लड़की ने जैसे ही कट्टरपंथी सोच बेनकाब किया, भगौड़ा ज़ाकिर नाईक इस कड़े सवाल का जवाब देने के बजाय इधर उधर की बातें करने लगा, मासूम बच्ची को ही झूठा साबित करने की कोशिश करने लगा और भरी सभा में एक लड़की से माफी की मांग कर दी। फिलहाल इस वीडियो पर भारत के भगोड़े ज़ाकिर नाईक की खूब आलोचना हो रही है। वहीं बहादुर लड़की का जिस तरीके से जाहिल ज़ाकिर ने अपमान करने की कोशिश की, उस पर भी सवालिया निशान उठ रहे हैं। लेकिन इस विवाद पर आप क्या कुछ कहेंगे? आपके सामने हमने वीडियो भी दिखा दिया, आप उस पर क्या राय रखते हैं कमेंट में जरूर लिखें। फिलहाल के लिए इतना ही, देखते रहिए HCN news. धन्यवाद।
अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम पलवशा है and I am from Lakki Marwat. And sir first of all अल्हम्दुलिल्लाह and thank you so much कि आपने मौका दिया है क्वेश्चन का। सर मैं जिस जगह से बिलोंग करती हूँ सर वहाँ पे, पार्डन my Urdu please, मैं पश्तो स्पीकिंग हूँ सर। तो मैं जहाँ से बिलोंग करती हूँ वहाँ पे sir complete Islamic religious society है। वहाँ ख़वातीन घर से बाहर बिला ज़रूरत नहीं जाती सर। वहाँ पे औरतें जो हैं वो घरों में रहती हैं एंड मर्द कोई नमाज़ नहीं अदा करते। और हर शब जुमा को जो तबलीग जमात के या जितने भी दवा होते हैं, दावत इल्लाह के रास्ते में निकले हुए लोगों का बयान होता है हर शब जुमा को, तो सर वहाँ पे जाते हैं। रिसेंटली एक बहुत बड़ा तबलीग इज्तिमा भी हो गया सर वहाँ पे, और हमारे इलाके में तमाम लोग बहुत रिलीजियस और यानी उनका सोशल कंडक्ट जो है वो भी रिलीजियस बेस पे है। बट सर मेरा क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि आपके विस्डम के मद्देनज़र, यानी अकॉर्डिंग टू your wisdom, क्या रीज़न हो सकती है कि सर वहाँ पे drug addiction, adultery, paedophiles and different जैसे सूद और इस तरह के बुराइयां जड़ पा चुकी हैं। एंड सर वहाँ पे जो, अच्छा सर एक मुझे आपके बयान के बीच में एक सवाल मेरे माइंड में आया, वो भी साथ ही पूछ लेती हूँ।
एक सवाल पूछिए बहन जी, एक सवाल और शॉर्ट।
ओके सर, शॉर्ट सर।
अगर तीन से
सर तो आप रीज़न क्या बता सकते हैं कि वहाँ पे सोसाइटी क्यों कोलैप्स हो रही है एंड हमारे उलमा इनको कॉल आउट क्यों नहीं करते स्पेसिफिकली पीडोफाइल्स को?
बहन का सवाल है कि उनके माशरे में जहाँ से वो आती है वो ख़वातीन बहुत इस्लामिक ख़वातीन हैं, वो घर के बाहर ज़रूरत के बिना बाहर नहीं निकलती। मैं भी घर के बाहर ज़रूरत के बिना नहीं निकलता हूँ, और मर्द को भी घर के बाहर ज़रूरत के बिना नहीं निकलना चाहिए। हाँ कि नहीं? आप निकलते ज़रूरत के बिना बाहर? कोई निकलता है? यहाँ भी नहीं निकलते माशाअल्लाह। आपका सवाल है कि आपके माशरे में माशाअल्लाह बहुत इस्लामिक है, इज्तिमा होता है, लेकिन वहाँ पीडोफाइल, अगर मैं सही सुना हूँ, बहुत कॉमन है।
Exactly sir.
और आपने कहा कि ज़िना भी कॉमन है।
ज़िना सर अभी होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है एंड स्पेसिफिकली पीडोफाइल्स जो कि बच्चों को मैनिपुलेट कर लेते हैं और वो फिर उन बच्चों को, वो जब बड़े होते हैं तो अगेन ये साइकिल चलता जा रहा है।
जी हाँ
सर ये बहुत बड़ा गुनाह है जो वहाँ होता है।
बहन जी, आपके कोई सवाल में तकरार है। आप कहते मेरा माशरा इस्लामिक है, फिर बोलते पीडोफाइल है।
सर ये कह रही हूँ कि वही पीडोफाइल्स मस्जिदों में जाते हैं, वही पीडोफाइल्स।
सुनिए सुनिए भाई भाई बहन बहन, आपने सवाल पूछा, आप जरा आप खामोश रहेंगी? आपने सवाल खत्म हो गया ना? मेरा जवाब सुनना चाहती क्या नहीं आप सुनना चाहती क्या नहीं?
यस सर। जी सर। जी सर।
तो आपका सवाल खत्म।
Yes sir.
अभी मेरा जवाब सुनिए। आपने जो सवाल किया मेरे हिसाब से कॉन्ट्रडिक्शन है। आपने कहा मेरा माशरा बहुत इस्लामिक है और मेरे माशरे में पीडोफाइल है, दोनों में टकरार है। कोई भी इस्लामिक माहौल में पीडोफाइल हो ही नहीं सकता। इधर आपका पहला पार्ट गलत है या दूसरा पार्ट, ये मुमकिन ही नहीं है। बहुत इस्लामिक और चोरी कर रहा है, मुमकिन ही नहीं है। आपको मानना पड़ेगा आपके सवाल में खता है, पहले बार या दूसरे बार। हाँ क्या नहीं? सिंपल। मेरा माशरा बहुत इस्लामिक है, पीडोफाइल है। पीडोफाइल मतलब बच्चों के साथ जिना करना, हो ही नहीं सकता है। कौन से इस्लामिक किताब में लिखा हुआ है? कुरान मजीद में लिखा है? कौन सा चैप्टर है, कौन सा वर्स है का पीडोफाइल करना चाहिए, कौन से हदीस में लिखा है? आपका ये कहना या पहले बार गलत है दूसरे बार, दोनों बार तो सही। इसीलिए आपके सवाल में तकरार है।
आपको ये कहना चाहिए कि मेरे माशरा समझता है बहुत इस्लामिक है तो मानूंगा। ये बोलना इस्लामिक है, खवातीन बाहर निकलते नहीं जरूरत के बिना और आदमी लोग निकलते बाहर जरूरत के बिना, ये तो प्रॉब्लम है। क्या जरूरत है पीडोफिलिया? इसीलिए कभी भी किसी पे इल्जाम लगाने के पहले 10 बार सोचो। अगर ये आप अल्लाह के दरबार में सवाल करेंगे आप तो फंस जाएंगे मेरे बहन। आपको माफी मांगना चाहिए कि आपका सवाल गलत है।
सर मेरा यही सवाल है कि वहाँ पे यही रिलीजियस लोग पीडोफाइल्स हैं।
बहन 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 जी, आपको पहला कबूल करने पड़ेगा मेरा सवाल। अगर आप कबूल नहीं करेंगे तो मेरा जवाब खत्म।
ओके सर, मेरे सवाल की नौइयत गलत है।
नौयत गलत नहीं, सवाल गलत है, आप गलत है। आप ये इल्जाम लगा रहे आपके माशरे पे, पहला कहते इस्लामिक है, फिर कहते पीडोफिलिया, दोनों गलत है। दोनों में से एक तो सही रहेगा या एक गलत रहेगा। ये क्या होता है, आप मीडिया को सुन सुन के रिपीट करते हैं, दोनों तो सही हो ही नहीं सकता है। अगर दोनों सही है तो कुरान में गलती है ना, उस बिल्ला किधर कुरान में लिखे लगा बच्चों लोग के साथ ज़िना करो। तो बहुत से बार ये मीडिया में काम है, इल्जाम लगाओ, सवाल पूछो, कुछ भी दो। कुरान मजीद में लिखा है सूरह हुजुरात में, सूरा नंबर 49 आयत नंबर 6, जब भी कोई इंफॉर्मेशन आता है आप तहकीक करो उसे दोहराने के पहले। आप सारे मजमे में दोहरा रहे हैं, हजारों का मजमा है, 20,000 25,000, और आप ये कह रहे हैं मेरा इस्लामिक माशरा है, फिर कहते पीडोफिलिया है, अने आप इस्लाम पे तोहमत लगा रहे मेरी बहन, और आप माफी भी नहीं मांग रहे। ये होता है, गलती बोलने के बाद भी माफी मांगने को तैयार नहीं।